हेलो दोस्तों मैं मुलका सर आपके साथ जुड़ चुका हूँ दोस्तों आज की सेशन में हम लोग आपका जो क्वेशन नंबर 5 है ये सर क्या च्टडी दे फॉलविंग टेबल एंड फिगर्स कितने मास का क्वेशन है सर्फ 8 मास का क्वेशन है 4 मास एच आपके टेक्सबुक एक देख लेना आपका क्वेशन नंबर 5 का प्रॉब्लम सौल हो जाएगा पॉइंट नंबर वन पॉइंट नंबर टू दोस्तों हम लोग सीए फाउंडिशन सीए इंटर एंड सीए के भी क्लासिस लेते हैं तो अगर 12 के बाद आपका कोई प्लान होगा तो आप करते हैं अपने 12 पर सबसे पहले सबसे इंपॉर्टन बात अब चालू करते के स्टेडी बेस्ट आंसर तोड़ा अगर आपने स्पीड भी बढ़ा दिया इस लेक्शर का तो भी आपका वन मुलतना की सारे चीज़ें खतम हो जाएगे सारे के स्टेडी बेस आंसर खतम हो जा क्या हो सकता है sir observe the given table and answer the question okay sir यहाँ पर आपको क्या दिया है एक जगह पे दिया है नमबर अप दे यूनिस आपको कमोडिटी टोटल उटिलिटी और मार्जिनल उटिलिटी दो क्वेस्टिन बूचे गए जो दो मास के थे पहला क्वेस्टिन रॉट टोटल उटिलिटी को अ इसके तो दो माक्स मिल गए लेकिन यह सर कैसे ड्रॉ करना है मैं चाहूगा कि जो बंदा फॉर्स टाइम देख रहा है उससे भी समझे जो अल्रीडी पढ़का है उसका भी एक बार रिवाइज हो जाए सबसे मुद्दा क्या हो जएथा सबसे बड़ी बात कि यो बहुत लिखना क्या है और यह बहुत जरूरी है आप सीप ऐसे table draw करके आओगे एक कव निकाल दिया नहीं चलेगा मतलब आपको at least ज्यादा explanation तो नहीं माग रहे लेकिन पूरा तो लिखिए y axis के side में लिखोगे utility और x axis पे लिखोगे number of unit जो दिये हुए है ओके sir यहाँ पे general यह आप textbook का देखोगे तो दो-दो का gap लिया हुआ है लेकिन यहाँ पे हमको 15 unit है और अपने answer sheet में इतना लिख सकते है तो एक 2, 3, 4, 5, 6, 7, 15 तक यह number दिये sir और madam question देखना दोनों starting में 6, 6 है तो यहाँ पे मैंने क्या किया six unit से एक point plot किया marginal का भी और total का भी then after second unit पे मेरा total utility 11 हुआ marginal utility 5 हुआ तो tu बढ़ा mu कम हुआ क्या गद्धा मालिक tu 12 पे लेके गया mu को नीचे गया लेके गया so on आप लोग को table observe करना है आपने जो plot किया हुए number उसके हिसाब से लेके जाना है एक level तक आप देखोगे क्या sir कि एक unit पे आपका तीन पे भी tu क्या था पंद्रा चार पे भी tu क्या है पंद्रा लेकिन mu क्या हो गया है आप देखोगे unit क्या है जीरो तो यहाँ पे एक constant का line आया हुआ है बहुत बच्चे क्या करते ड्रॉ करने में ऐसी line निकाल देते है ऐसा मत करना उपर तक जाए है थर्ड यूनिट पे पंद्रा था फोर्ट यूनिट पे पंद्रा है बराबर ना थर्ड यूनिट 15 था यहाँ पे ध्यान दो और फोर्ट पे फिप्टीन तो यह तो सीधा ही जाएगा यह तो उपर जाने वाला नहीं है and then after decline हुआ तो आपका ये कव जब tu का कव निकालते हो ध्यान दो एक लेवल पे उपर तो जाएगा फिर कॉंस्टेंट होगा और फिर नीचे गिरेगा ऐसे निकालना है एम्यू का कोई टेंशन ने नीचे जाएगा नीचे जाएगा टी यू जब maximum में एम्यू 0 होगा एम्यू नेगेटिव हो जाएगा मालिक दूसरा आंसर य हो गया नाओ थ्री ए डिमांड में से एक क्वेश्चन आता है आपको सर मैंने कहा था इंडिवीजल डिमांड एन मार्केट डिमांड अब मार्केट डिमांड कैसे सॉल करना है कंसेप्ट सिप याद रखो टेबल आपको आट में से आट मांक्स दिला के देंगे सर जिब रखना है conceptual understanding लेनी है सर क्या आपको एक चीज़ पता एक लाइन थी वहाँ पे कि होरीज़न्टल समेशन जबी आप टेक्सबुक देखो अभी भी पढ़ सकते हो टेक्सबुक निकालके वहाँ एक लाइन होरीज़न्टल समेशन मतलब क्या सर यह अगर आपको फिलीन दबला समेशन में आपको लेके जाना है और आपका अंसर आज आएगा complete the demand schedule जिसमें आपने लिखा क्या लिखा सर और मैं इनका होरीज़न्टल समेशन कितना आ गया 43 टोटल कर लो यहाँ पे कितना आया सर 33 27 and 18 आई होप आपको समझ रहोगा यह इसका टोटल करते जाओ यहाँ पे filling the blanks भरते जाओ horizontal टोटल करना है पहला concept done दूसरा उन्होंने कहा है कि क्या करें वापस graph निकाले डर जाएगा सर नहीं दो मास का सवाल एकदम शांती से चीज़ों को handle करना है क्या देखेंगे हम लोग y axis निकाला x axis निकाला दूसरा y axis पे क्या है price x axis पे क्या है quantity demanded price का प्राइज कितना था जब मेरा प्राइज समझो यहाँ पर उन्होंने दिया 40 तो कौनसा कॉलम आपको लेना है सर और मैडम लास्ट कॉलम मैंने समझाया था कि market demand में आपको जो first and last aggregate जो total होता है आपका डिमांड का वो total demand का column observe करना है इसलिए आप देखोगे कि जब प्राइ इस क्या होते गया मालिक बढ़ते गया वेसे वेसे आपका demand क्या होते गया कम कम होते गया आपने इसे ड्रॉब भी कर दिया प्रॉपर तो भी आपके दो माक्स बन जाएंगे समझा तो दिया है मैंने कैसे करना है उसमें टाइम नहीं डालना है हमको तो easy question था आपको question देख पूरी तरीके से देख लो एक बार काउ को demand में ये वाले last column की बात लिखने है समझ गया everyone yes sir चलो आगे बढ़ते है सर और मैडम क्या दिया है next question आपको graph दिये हुए है और यस graph में ध्यान से अब्जोव करना बच्चे वापस डर जाते सर कि आप लोगों का डी यह जो नॉर्मल है only d और डी डैश मतलब डी डी जो है उसमें sir और मैम क्या है कि एक कव ऊपर की तरह shift to id1 और एक कव नीचे की इतना ही दिया है उन्होंने उन्होंने पहला question पूचा है राइट वर्ड शिप्ट इन डिमांड को यह क्या कहा जाएगा sir अगर राइट वर्ड आपका डिमांड को शिप्ट हो रहा है तो उसे में कहता हूं increase in demand not expansion in demand समझ रहा है क्योंकि only price की वज़े चेंज इन डिमांड क का concept मालिक है क्या हो रहा है अगर आपका डिमांड को राइट की तरफ शिप्ट हुआ तो उसे में क्या कहोगा क्या कहोगा sir increase in demand तो आपका पहला answer हो जाएगा अगर वो downward shift हो गया तो क्या लिखना है डाश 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 लेकिन पूरे शिद्दस से देखो यह सर तो दो पॉइंट हो गए अगर हमको यह कव दिया था अभी आप टेक्स्बूक भी लेकर बेट सकते हो सीधा question नंबर इस पर आजाओ जो भी आपका टेक्स्बूक में दिया है टेबल के format वाला अगर उपवर्ड शिप्ट वाट राइट वर्ड शिप्ट वाट राइट वर्ड शिप्ट वाट इस य लग जाते हैं तो ध्यान दो यहाँ पर अपवर्ड और डाउनवर्ड जिन्हों ने लर्न किया है वहाँ पर राइट वर्ड और लेट वर्ड अगर आ गया लोजिकली तो समझने में आसान है लेकिन कुछ नए वर्ड एक्जाम में आते बिना अगर हम पढ़के गया और उस से या कॉंस्टन देन अफ्टर इंक्रीज एंडी क्रीज इंडिमांड कम संदर वाट दाश डैश वेरियाशन या चेंज तो यहाँ पर आंसर आएगा चेंज इंडिमांड चार पॉइंट हो गए सर यह टेबल में किसी को दिक्कत लिए कंसेट क्या है वेरियेशन इंडिमा आपका ओके और एक कुश्चन है जैसे कि अप वेरियेशन की बात आई है देखो कंसेप्ट आया और यहाँ पर कुश्चन भी आ गया इन डाइग्राम ए रिप्रेजेंट डैश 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 इन डिमांड क्या है सर ए क्या आपका डिमांड बढ़ रहा है कि कम हो रहा है करेंगे और मैं चाहता हूं कि टेबल देखके आपसे डर मत जाओ लेक्टर लास तक देखो सारी चीज़े समझ लो ऐसे भी मैंने कहा है आपको कि आपका पूरा पढ़ाय का शिडिल हो गया जब पढ़ाई ने ओरी तो मेरी लेक्टर देखो सारी बाते समझ जाएगे आपक आपको क्या लिखना है expansion लिखना है चुले आपना अंसर भी दिखाता हूं में क्या लिखना आपको expansion लिखना है everybody silly mistake करोगे क्या नहीं करेंगे सर ओके इन डाइग्राम B represent क्या हो रहा है देखो इस डाइग्राम इस इस एरो की तरफ ध्यान दो प्राइस बढ़ रहा है उपर तो डिमांड क्या होगा कम लेकिन बच्चे लिखेंगे क्या लिखना है contraction क्या समझ रहा है क्या यह सर इन डाइग्राम आपके टेक्स्बुक आप लेके बेठो वापे सारे question मिलेंगे मैंने textbook के सारे question table और diagram के कर लिए है so please यह request है कि आप textbook लेके बेटे ताकि आप और अच्छे से actively उस चीज़ को कर पाऊगे I hope आपको समझ रहा है वाले क्या ध्यान दो सबका focus यहां पर उनाच यह 100% concentration दो कम दिन रहे गे लेकिन आपको question number five में दिक्कत नहीं आनी चीज़ और जितना में करवा रहा हूँ उसमें से expected दो चार question भी आ गए तीन में से दो ही हमको लिखने sir तीन में से दो ही लिखने तो खतम हो गया ना हमारे marks हमारे जोली में आ जाएंगे ओके सर थर्ड डाइग्राम ए मुम्मेंट अप डिमांड कव इसन डाश डाश सर क्या है डाउनवर्ड यह शिप्ट नहीं होता यहाँ पे सिप मुमेंट अलॉनम्णग दगर चलता है बेरियेशन में से ऐ समझा हमने है तो सर यह मैं क्यों समझा रहा हूँ अगर उन् result के पूछे लेकिन इसकी तरह के ठोड़ा गुमा फिरा के पूचा आगर रया था तो आप सब चीजे कर सकते है अ मालिक यह सर, चैप्टर नम्बर थ्री बी में आ जाते है, इसका तो कहना ही क्या है, I didn't defend the degree of elasticity of demand, from the following demand करो, टेक्स्बुक लेके आँ चलो, इस चैप्टर नम्बर थ्री बी पे आ जाओ, और उस question पे आ जाओ, question नम्बर फाइव पे, मतलब जो आपका diagram से related होगा, जो भी question, έλिटार सर ये क्या ίारे प्रेज़ेंट करता है हमने लिखा सर हमको सारे डाइगराम लटीर्ध आप रिच्छ बधाब्र कंई प्रफेक्ली इनेलःस्टिंड लगेगा AttINK gi ik अन्षार लिखना है पर्फेक्ली इलास्टिक दिमांड जेंज इंड प्राइज प्राइज कितना भी हो लेकिन दिमांड पर उसका फरक नहीं पड़ता आई थिंग यह लेक्ट्टर मैंने पहले भी दिया था लेकिन आप फ्लो बतलब जैसे हम जा रहे सारे चैप्टर आपको आपके साथ जितने झाली बिटेबल है का अंसर है टेबल फॉर्म है पैसेश फॉर्म हो आपके साथ आ जाने चाहिए फ्सी हीर चैप्टर्स के एककनोमिक्स के इसलिए हम यह कर रहे है ये सर्ट और बाद में लिखना इटिस का लिए परको टेक्स्ट्टूक में ऐसे डाइग्राम दें दिये ह टेक्सबूक में यह डाइग्राम दे दिये हुए आप टेक्सबूक पे जाईए आपको समझेगा चैप्टर 3B पे जाओ एक्सिसाइज में जाओ मैं जो बोल रहा हूँ करो यह लेक्चर को पॉस्ट करो टेक्सबूक लो पढ़ो थोड़ा बहुत बढ़ जाएगा सर इतना ही एंब होगी स्थर बिडि ये बताऊ ये कह रहेगा सर अच्छा ऐसे कह वें सर होरीज़न्टर इसका मतलब ये पर्फेक्टली एलस्टिक क्या है पर्फेक्ली एलस्टिक क्या सर यहां पर जैस्टक और 10 चेंजिन प्राइस थोड़ा प्राइस में चेंग जोए या ना भी हो आपका जो डिमांड है infinite change in what quantity demanded of a commodity it is called perfectly elastic point number two और ED क्या रहेगा उल्टा infinity everybody दूसरा paragraph भी समझा यस सर आगे जाते जिनोंने देखो मैंने जो IMP question दिये थे वहापे मैंने ये question दिया हुआ है क्या करने का what do you mean by price elasticity of demand and explain it's what types तो वह question किया तो इसका answer तो आई जाना था yes sir okay sir यह देखते हैं हम लोग unitary elastic demand पहले तो यह फरक भी देख लेना same है करके यह मैंने समझाया था अपने regular lecture बहुत detail में तो sir क्या होगा when proportionate change in percentage proportionate or percentage change in demand for a commodity is same as the proportionate or percentage change in the price it is cross unitary elastic demand it is zero मतलब क्या sir दस टक का price change हुआ तो दस टक का demand change होगा पर से proportionate change जितने percent से price change होगा उत्ते percent से demand change होगा it is called what unitary elastic demand और उसे हम क्या कहते हैं इस case में ED क्या होगा sir ED हमेशा one होगा क्योंकि आप जो formula में डाल दो 10 divided by 10 क्योंकि जितना price change हो रहा है उतना ही demand change हो रहा है तो answer हमेशा वनी आएगा yes sir आपके textbook का next question फड़ा फट रिवाइस करते बिना time यहां पर गवाए sir यह क्या रहेगा थोड़ा द्यान दो price कम change होगा demand ज्यादा change होगा इस gap को भी आप समझोगे ना जो में टेकनिक बताया तो आपको समझने का प्राइज आपका कम change हो रहा है कि ज्यादा या फिर demand price का comparison में क्या कर रहा है ज्यादा respond कर रहा है suppose price change होगा 10% से और demand change हो रहा है 25% से तो इसे में क्या कहोगा relatively elastic demand जिसमेरा demand कहो क्या आता है flatter आता है सर समझ लेते हैं relatively elastic demand proportionate और percentage change in demand for a commodity is greater than proportionate और percentage change in price तो price मेरा सिब 10% से हुआ है demand ज्यादा चेंज हुआ है तो greater than समझ में आ रहा है तो इसे relatively elastic कहेंगे मालिक it is got relatively elastic demand and in case EDE क्या greater than one यह तो हमने समझा ही था बहुत अच्छे से आपको बता है था it is greater than क्या रहेगा one yes sir next question पर जाते फड़ा-फड जिनका हो गया है कि देख सकते हैं लेकिन छोड़ मत देना करके समझ में आ रहा है ओके सर अच्छा कैसे इस चीज़ को handle करना है मैंने I think so मेरे जो previous recorded lecture में अपलोड किया उसमें बता दिया ऐसी पीसी चैक्टर पर मैंने lecture upload किया था ओके सर पहले तो यहापर formula important है सर lower segment of demand को below given point divided by upper segment of demand को क्या given जो भी आपका point रहेगा उन्होंने क्या पुछाए पहले वो समझते true or false में आंसर देना आप textbook पे रहोगा आपको पता रहेगा demand at point C is relatively elastic demand यह क्या चल रहा है point C क्या चल रहा है point C मैंने आपको समझाय था एक चीज़ याद रखो यह कैसे समझना है अपको रिवीजन है फास्ट रिवीजन है इसलिए अभी में चलो ज्यादा यह कव और डाइग्राम और passages का अंसर तो मैं ज्यादा speed में भी नहीं जा सकता तो क्या हो जाएगा आपको बाउंसर भी नहीं जाना चीए मैंने आपको समझायता है एक लाइन है क्या है एक लाइन है यह एक लाइन सपोज इसका डिस्टन्स होगा वन सेंटीमेटर कितना होगा वन सेंटीमेटर एक्जेक्ट अगर बीच में उससे तोड़ा जैसे कि यह पॉइंट है बीच में मुझे तोड़ा तो उपर कितना रहेगा पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव समझ में आ रहा है क्या पॉइंट फाइव सब्सक्राइब एक मिनिट यह अब यह पॉइंट फाइड पाइब हाउ पॉइंट फाइव और पॉइन फाइव बड़ाब या फिर थोड़ा और समझने के लिए और चीज़ आसान कर देता है पॉइंट से जिसको डर लगता है पहले सामसे मैस नहीं है सर मैस वालो को इसले इ से रहेगा ना दो पर दो नी चुद्वीश मेने क्या किया दो तुकड़े किया उस के से समझ लो तो एक ज एक जेट अगर मैं डी पर अगर मैं다 से ऊंसर कैज आ जाईगा आपकावN तो यूनिटरीर कि एक बात बताओ झो एक प्रोंट इंक अँवाला पॉयंट है नवांसे सीधा पॉयंट हैन लाइन निकालो वर्टिकल सपर्फिक्ल लिन इलास्टिका समझा क्या डी का एक याद रख लो हाफ परसेंट उपर हाफ परसेंट लिज़े तो वन आंसर आएगा क्या सर रिलेटेवली क्या आपका सौरी यूनिटर इलैस्टिक तो ध्यान दो में उसी पॉइंट पे लेके जाता हो आपको सी तो छोड़ दो फिलाल भी ठीक है डी डिवाइड़ बाइब हाफ पोश्चन अगर आपका दो डिवाइड़ बाइड़ दो आंसर वन आएगा तो वन किस में रहता है पर्फेक्ली इन इलैस्टिक में रहता है या उन्सर थर समझो मुझे समझाना है मैं रेगुलर में बहुत डीटेल में बताया लेकिन आए होप प्राइड लिवाइड़ इस दिमांड तो दोनों आप देखो है उन्हेका क्या है अंसर क्या है एसे डील करना है समझा क्या इनोह जो हुषयार बच्चे जोनर बहुत पहले पढ़के रखा उनको लिये बहुत आसान बात थे लेकिन ऐसे भी जो स्चुड़र्ट जो ख्लास नहीं लगा पाया उनको सम्झाईन यह question skip करने वाले थे माले skip मत करो सम्झो यह सर्ड demand at point a is perfectly elastic क्या है सट्रू कैसे perfectly elastic the length of the upper segment is what zero therefore ed is what infinity at that point a is demand perfectly what elastic upper segment कुछ बताई नहीं ना पूरा lower segment हो गया lower segment divided by zero infinity तक्या आपका answer जाएगा सर तो perfectly लिक है इने लोजिक भी याद रखो अगर यहा से पॉइंट कैसे नigration था सीधा ही तो पर्फेक्क लीका होता सीध ही यहा से पॉइंट कारता अपरी तो पर्फेक्ट्टी क्या उता और क्या होता बोलो Ing putting तेन ब्राथा क्लिखक राउने, प्रन्हेटके हिखंतिक मिर्डल में पर युनिटरी हाप पॉपर निचे अब बी हे बी बेखो बी पे क्या रहेगा जादा पॉपरशन क्या है उपर की साइडे सचया बतलब समझोCH 5 उपर है या 10 दसपर है और डूसर क्याएगा डिवैट कर लिने का दस कोई भी रेंडम सेग्मेंट बढ़ gotta यहाई इन सब्सक्रेंट देहिए तो सइळ?" नेनद7 सब्सक्राइब लाइन नेकर? लेंथ ज्यादा है रीजन अलेंट अब लोवर सेग्मेंट इस मोर्थ एस कंपेर तो अपर सेग्मेंट एस पॉइंट बी देर्फोर एडिस ग्रेटर दान वन दस पॉइंट बिस डिमान इस रिल्टेवली एलास्टिक आपको समझ रहा होगा शांती से देखो पूरा लेक्ष पॉर्मूला का है लोवर सेग्मेंट डिवाइड़ पर सेग्मेंट तो लोवर सेग्मेंट तो सी से में यह तक जाओगा तो इत्तु साहई दो डिवैड़ेड़ बैस तो पॉइंट टू लेस दैन वन तो यह क्या होना चेह था रिलेटिवली इनिलास्टिक यह बोल रहें सब्सक्राइब आपने लिखहले रिलेटिवली वर्रहें सेनलस्टिक यह और यह क्या बोल ररे हैं यह दो यह Wouldns पॉइंट सेनलस्ट क मंड लेतिवव्र हैं आना चाहिए माल यह hon पॉइंट समजा ओके आपकी टेक्स्ट्बुक आपके सामने कि मैंने इतना सब यह ड्रॉ करके रखा रहा है इसलिए वो कन्फूजन हो गया लेकिन आपके सामने सिर्फ आपका क्वेश्चन ही है धान में रखो समझ रहा है सर उन्होंने क्या का पॉइंट सी पे रिलेटिवली इलास्टिक है रुख जाओ थोड़ा लूवर सेग्मेंट देखो चोटाई डिवाइड़ बापर सेग्मेंट आप करोगे दो डिवाइड़ बाइड़ दस एक्जाम्पल अजम्शन के बेसिस पे आपने ले लिए तो पॉइंट टू सर लेस देन वनी चांसर आएगा कोई भी छोटी चीज़ को बड़ इलैस्टिक कैसे सर क्योंकि वहाँ पर तो जीरो अपर सेग्मेंट पूरा यह लोग सेग्मेंट कुछ है मतलब आपका लुवर सेग्मेंट पूरा है अपर सेग्मेंट कुछ ही नहीं and so on I hope आपको समझ गया रहेगा और ज्यादा डिसकस ने करते इस नहीं बढ़ाते करके यह सर क्या है About some chapter में कुछ दिया हुआ है सप्वर्टर्पेय स्कर conducted यह से क्या करने का अफ्जर करने का पहले तो याद रुखो प्राइज और सप्लाइ में रिलेशिंशि PPE फिटीज खूप का डिरेक रिलेशनशिप है चलो सर को यहां पर आप देखो प्राइस बढ रहा है कि इस पर यह बढ रहा है अगर प्राइस ऑप titre के प्रपॉर्शन से न यह बढ़ा करो दो सो पच्छा सो चार सो फज Eso Lite करना के उसका ना चाय के प्राइस ऑड़ पहले तो सप्लाइश मेंने कम्प्लीट कर दिया मैंने क्योंकि प्राइज बढ़ रहा है तो सप्लाइब को भी बढ़ा और इसका डाइग्राम डॉक डॉक्ट करना था इसमें ज्यादा वक्त नहीं लगाते क्या करेंगे वायक्सिस पर मैंने प्राइज लिखा एक शुस्ट सप्लाइब लिख दिया प्राइज में ने दस पंद्रा भी सप्च पच्छी स्थीश पैटिस चालिस का एक क्या रखा एक सेग्मेंट बना दिया दस पंद्रा के हिसाब से और सप्लाइज यो भी बढ़ते गया एक का रोग किया जो अप्वर्ट फॉर इसमें जारा है करके सब्सक्राइब लेट जारा है ने च्टेट इडिशन आपका जो आ रहा है वापस टेक्स्बुक का स्टेट डेलेशनशिप बिविन प्राइज अन इन कॉंटेडि सप्लाइज क्या है सर इडिके अब्जरेशन्शिप प्राइज रसें प्रम 10-40 अप्लाइज सॉप्लाइज दूनीड दस दले सब्सक्राइब कांट्री डिमांडेड इन सप्लाइब क्या हथ के मार्ट से किने क्या का कॉंसा रिलिशंशिप पे सर डिरेक रिलेशंशिप है क्योंग की प्राइज बड़ा है तो supply भी बड़ा है खत्म ओके मालिक next question अब्सक्राइब मार्केट सप्लाइब शेडियूल और पोटेटो एंसर दो फॉलिएंग क्या का अब्सक्राइब मार्केट सप्लाइब पोटेटोस एंसर फॉलिएंग क्विश्चन सर और मैडम ध्यान रखो हम क्या करते हैं जब भी मार्केट शेडियूल आता है तो हरीजोंटल समेशन लेते हैं तो यहां पर यह सिंपल सा मैस्ट जो गया जो अपन सेकेंड थर्ड में करते थे यहां पर आ अंसर के आगया 35 अब यह टोटल भी कर लो 35 प्लस 20 55 प्लस 45 अंसरी संटेड मैच हो गया यह दोनों मैच होना चीए यह दोनों क्या होना चीए मैच होना चीए इतना सी प्लॉजिक रोखो मार्केट सप्लाइब और बाकी इंडिविजुल सप्लाइं दोनों का टोटल एक ही साइबन तो 1-1कल ब्लस चाहिए ऐसाफ और चीए लिया आपका हो गया अंसरना की ही इसमनों क्टी आशक कर देख को च닌ना समद्रेट सेरों 까 की लिखाए होगा लेकिन इसका लॉजिक समझो अगर पेपर में आपको नंबर अलग दे दिए थोड़ी न आप रटे हुए नंबर वहाँ पे लिखोगे पॉइंट समझ रहा है क्या पेपर में अगर नंबर ही अलग दे दिया आपको तो आप कुछ बच्चे मुझे पता है नाइंटी परसेंट बच्चे लॉजिक से जा रहे है जो टेन परसेंट बच्चे गलतिया कर रहे है रट ले नंबर को रटो मस समझो 154 44 प्लस 50 कितना होता है 94 और 154 बच्चा हुआ जो अमोंट आएगा सर यहां पर हम क्या कर देंगे 60 कतम सर पर यहां पर भी हमारा टेबल हो गया हमको मार्क्स मिल गए सर समझ रहा है यह सब्सक्राइबर यह सब्सक्राइब कर दिया के ऊपर जा रहा है ओके फाइंड आउट टेक्स्बूक पेज नंबर 43 पे आप चले जाना वहाँ पे आपको एक क्वेस्टन मिलेगा सब लोग टेक्स्बूक पे रहो गए क्या का है फॉर्म पर्चेस 600 यूनिट ऑफ और कमोडिटी एंड इंकर कॉस्ट तीन हजार तीन हजार कॉस्ट निकला तो कॉस्ट का इंफर्मेशन भी सम्में दिया है कॉंटिटी का इंफर्मेशन भी सम्में दिया है तो 30,000 डिवैड़ेड बाई 600 एवरेज कॉस्ट इसी बच्चों को फॉर्मूला पता होना चाहता आप पेश नंबर 43 पे हो राइट आपको क्या करना है find out क्या सर आपका एवरे कॉमुरिटी 10 पर उनिट 10 रुपया पर उनिट के इसाब से 400 उनिट इसल किये बताओ टोटल रिवेनिऊ कितना और एवरेज रिवेनिऊ कितना डरने का नहीं टोटल रेवेनू का फॉर्मूला का है प्राइस इंटू कॉंटीटी एकदम सौर्टेड है मालेक हाथ के माखस है तो बेचा कितना 400 कितने रुपे में 10 रुपे में तो टोटल रेवेनू कितना हो गया 10 इंटू 400 4000 सिंपल था लेकिन एवडेज रेवेनू कैसे निकाले सर जाए किया आपे दिया हुआ है ऐसे सम्भ हाथ के माक्स से गवाना मत आठ में से आठ आपको मिलने ही चाहिए फाइंड आउट क्या सरी फॉर्म सेल फॉरंडे उनिट उनिट अप कमोडिटी एक टेन पर उनिट कैल्कुलेट टी यार एन एक टी यार मतलब बच्चा कन्फीज हो गया टोटल रेवेन्य बोला है मालिक चार सो इंटो दस चार हजार टोटल रेवेन्य है और एवरेज मतलब क्या टोटल रेवेन्य चार हजार डिवाइड़ राइड़ राइड़ कॉंटिडी चार सो तो दस आ गया यह सर आगे जाते हैं सर चाप्तर नंबर फाई से भी कुछ दिये हुए है हां सर यहां पे देखो आपका कोई भी अमॉंट डाल सकते हो यह रिलेशन देखो डिमांड का रिलेशन्शिप क्या रहेगा इन्वर्स तो प्राइस बढ़ रहा है तो डिमांड कम होना चाहिए और प्राइस और सप्लाइ का रिलेशन्शिप क्या डाइरेक्ट तो प्राइस अगर बढ़ रहा है तो सप्लाइब भी बढ़ना चाहिए प्राइस बढ़ रहा यहां पर मैं 200 लिख दूँ क्या लिख दो शिर यहां पर ऐक सुननाब्बे लिख ना ना तो भी चलता क्या चलता सब्सक्रदल संद्सक्राइब क्यूं कॉंसा रहे ना क्या क्यों से लेकर शेख करा ना किakस्कूम साना चाहिए समझ में आ रहा है कि हंड्रेट हंड्रेट का जस्टिफिकेशन तो यह हैं पॉइंट साब आगे चलो ओके सर लेकिन यहां पर इक वले ओके अभी यह दोस्तों हो गया मेरा डिमांड और सप्लाइब पता नियुक्त डिमांड कम है सप्लाइब से या सप्लाइब से तो 300 के बाद में आप चार सो लिख देता हूं सर तीन सो पचास लिखा तो भी चले आगा चल सकता लेकिन क्या लिखो 400 की इसमें जाओ आप देन सर क्या है अगें डिमांड इस लेस्ट सप्लाइब सर्थ दोसों के बाद प्राइस बढ़ा है तो इससे कमीश रहेगा दोस 300 खतम हो गया सर जादा इसमें डिफिकल्टी ने है रेगुलर लेक्षेन बहुत डीटेल मैंने बता है आपको समझाओगा यहाँ पर उन्होंने नोट दे दिये कि मतलब ठीक है नोट पढ़ना है एक बार पढ़ लो बट मैंने जितना समझा आपको समझेगा लेक्टर पॉ इस कितना आएंगा 30 रूपीद आएंगा कि ने आएंगा डौ किया बराबर सर यह सुरनो और यह को ड्रॉ करना बहुत सिंपल यह एक ही ग्राफ निकालने आपको सप्लाइग अपवर जाएंगा डिमांड को डाउनवर आएगा और 30 रुपे पर इतना याद रखना यह पॉ बहुत ही इजी बात है ज्यादा कॉंप्लिकेटर है ने स्क्रींशोट इसका निकाल लो पीडिए भी में भीज़ दूगा राइट एक मेरा तुरंत एक इंपोर्टन लेक्टर है मुझे वहाँ पर जाना पड़ेगा लेकिन चैटर नमबर एट बहुत वन टाइम रिडिंग इंडियाज इंपोर्ट इनवाट 2015-16 सर यह जब पढ़ते है ना किसकी बात किये इस येर की बात कि पहले तो यह देखो टेबल दिया किया है एक तरफ आपको नाइंटीन नाइंटी नाइंटी वन का दिया है और एक तरफ फिफ्टीन सिक्षिन का दिया इतना सिंपल है कि इस से सिंपल कुछ होई नहीं सकता क्या बोला कि आपको यह देख रहा है कि किसका इंपोर्ट सबसे कम ता फिफ्टीन सिक्षिन में छोटा बच्चार होगा ना सेकेंड स्टैंडर का वह बता देगा कि सबसे कम कौन सा नंबर दिख रहा है 1.9 कि इसका इस्टन युरोप का खतम हो गया एक माक्स डाइट आइज यह बस उत्ताई करो वीच और्गनाजिशन आज मैक्जीमम शेर इंडिया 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 इंपोर्ट नाइंटीन नेंटीवन तो यह वाला कॉलम देखना मैक्जीमम सर मैक्जिम तो 54 दिखरा इस में तो खतम ओए सीडिया इंडि OECD refers to organization for economic and cooperation organization for economic and cooperation and development while okay पूरा पढ़ लेते organization for economic and cooperation and development and while OPEC refers to organization of petroleum exporting countries चलो everyone once again मेरे साथ आपको बताना है OECD organization of economic cooperation and development and OPEC है क्या organization of the petroleum exporting country done हां आप बताओ आपका opinion क्या है regarding India का जो इंपोर्ट हुए दोनों साल में 1990 से लेकर 15 16 में आप कहोगे India's import from OECD and Eastern Europe has declined drastically during the period of 1990 से लेकर 2015 देख लो ना पहले इनका इंपोर्ट बहुत ज्यादा था लेकिन अब क्या हो गया कम हो गया compare कि आपने टेबल को सिर्फ और observation डाल रहे हो हाँ sir on other hand import from OPEC बढ़ावरे नहां nation order rose during the same period okay sir तो आप देखोगे उन्होंने कहा कि OECD का क्या हुआ sir 54 से आ गया 28 इन दोनों को अब्जर्व करना था तो इस ड्रास्टिकली डाउन हुआ लेकिन OPEC 16 से किदर चला गया 23 पे तो इसका क्या हुआ अच्छा हुआ इसी से में फाइदा हुए इंपोर्ट बढ़ किया करें फाइदा अंतलब बढ़ा हुआ करके से आपने दिखाया हाँ मुच इस पर्सेंटेज आप इंक्रीज इन दो इंपोर्ट आप डेवलोपिंग नेशन 2015 कंपेर्ट नाइटीन नाइटीवन ठीक है सर कुछ नहीं करना है आपको आपको सिर्फ नाइटीन नाइटीन देखो there is an increases 24.6% the import of developing nation 2015-16 के comparison में as compared to 1990 में किता था 91 जो भी 18.6 था देखो developing nation कहा पे 18.6 कहा था 1990s की अब कितना है 43.2 इन दोनों का डिफरेंस निकाल लेना 24.6 से क्या हुआ सर इंक्रीज हुआ है that's it आपका अंसर खतम हो गया case study done दोस्तों इस lecture में जितना माहूल नहीं बनाओगा लेकिन सर टू दो पॉइंट मैंने बताने का ट्राई क्या है चैप्टर जो ऊपर का मैंने आपको अंसर भी दिया है PDF भी आ जाएगा सारे पॉइंट अच्छे से कर लो कर गए समझा तो य जय भार